सो नमस्कार दोस्तों मैं आपका हूस्ट मयंक एक बार फेल से आप सभी का अपनी यूट्यूब चैनल पर हर्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों आज है 23 जन्वरी का दिन और मैं बिल्कुल अल सुबह ये वीडियो गना रहा हूं अभी लगबग 8 बजे का समय हो रहा होगा सुबह सुबह ये वीडियो से शूट करनी पड़ रही है क्योंकि बिल्कुल आज अर्ली मॉर्निंग जो है डवली और में अपनी सारी स्पेशल ट्रेंज है जो आस्थर स्पेशल ट्रेंज है उन सभी का टाइम टेबल जारी कर दिया है रूट और टाइम टेबल मतलब जो सारी डिटेल्स है उससाब आउट कर दिये रिफिकेशन के थूट तो अभी आपको जहे आपको नोटीफिकेशन के साहती हा और सारी बाते डिफीजिचन के साथ यह करूंगा ताकि कि आपको ज्यादी अच्छह समझ माई एगी तो सीधे सीधा मिलते हैं PDF पर तो यह जो है आपके सामने खुल चुका है Western Railways का notification जो की Western Railways ने कल देर राज जारी गया था आप देख सकते हैं 22 जन्वरी की तारीक भी डली हुई है और अभी बिल्कुल early morning मैंने ने देखा उठ करके जब मेरे पास मेसेज आया है इस PDF का तो इस PDF की अगर मैं बात करूं तो कुल मिलाकर आठ जो है आस्था स्पेशल ट्रेने WR ने इसमें नोटिफाई की हुई है जिसमें साबर्मती उधना वलसाड वापी पालनपूर इंदौर वडोद्रा ऐसे अलग-अलग सिटी से कुल मिलाकर करके आठ स्पेशल ट्रेने है तो इसमें जो है हम मेंली जो बात करेंगे वो करेंगे इंदौर से चलने वाली आस्था स्पेशल की जो इंदौर अयोद्या आस्था स्पेशल चलने वाली है पूरे टाइम टेबल के आपसे जो है मैं डीटेल में बात करूंगा पूरा डीटेल व जीरो नाइन इंदोर आयुद्ध्या इंदोर आस्था स्पेशल रहेगी इंदोर से आयुद्या धाम तक चलेगी है तीन ट्रिप जो है कुल मिलाकर रखी गई है और आप देखेंगे अगर मैं आपको बता जाता हूं अगर फ्रीक्वेंसी की बात करें तो हफते में एक बार रहेगी और तीन ट्रिप लगाएगी जाने में भी और तीन ट्रिप आने में और रेक का अगर कंपोजिशन देखा जाए तो इसमें कुल मिलाकर करके 20 स्लीपर कोश रहेंगे और 2 SLR रहेंगे मतलब अगर आपको बताओं मैं तो नॉन एसी ट्रेन रहेगी फुली नॉन एस सिंदौर में है और सेकेंडरी मेंटेनेंस जो है वो आयोध्या रहेगा मतलब आयोध्या से प्लेटफॉर्म रिटर्ण ट्रेन के रूप में रहेगी और एंटो एंड एलेक्ट्रिक ट्रेक्शन पर चलेगी और अब मैं आपको जो है इसका पूरा वो बता जाता हूं टाइ इंदौर से यह 10 फरवरी 17 फरवरी और 24 फरवरी को टूवर्ड आयोध्या धाम चलेगी और आयोध्या से 12 फरवरी 19 फरवरी और 26 फरवरी को टूवर्ड जिंदौर चलेगी अभी यह special train के रूप में चल रही है अभी मतलब यह proper जो regular train है वो नहीं है बाकि आगे देखते है फ्यूचर में या फिर इस train के चलने के बाद या तो इस train की frequency बढ़ाई जाती है या फिर कोई नई regular train दी जाती है इंदौर को आयोध्या के लिए तब तक हम इसका टाइम टेबल है उसका पूरी समिक्षा कर लेते हैं एक मुझे बहुत मतलब disappointing से चीज लगी के इंदौर से आयोध्या का जो रास्ता 900-900 km का हो सकता था 900-900 km का था जहां तक मैंने देखा था जो सीधा रास्ता था मैंने उसकी पूरी मतलब लगभग मैंने वह बना लिया था के एक मन में एक धारणा बना ली थी कि हां इस रूट से हो कर के चल सकती है मतलब मेरे दिमांग में सिर्फ दो रूट थे जो की बैस्ट हो सकते थे रिए वो मैं आपसे भी कर देता हूं एक हमारे और हमारे जितने भी कम्रनेटी लोग घील है सब्सक्राइब टूट्रं ज है जानकार लोग है उनसे मैंने शेयल किया था कि यह जो दो रूट यह जा बुखना है चाहिए थे पहला रूट जो था इसका इंदार से वैसे हमने उजजयन को लेकर ही ये ट्रेन सोची थी इंदार और उन्हों को मेंली सर्व करती है ट्रेन पहला में जो रूट सोचा था वह ये सोचा था कि ये ट्रेन वाया मक्सी शाजापूर गुना गुना-गु पर आप आराम से 19 घंटे में इसका टीटी बना करके आप इंदोर आयुद्या कर सकते थे इसमें में इनली मेरा फोकस यह था कि जो मक्सी से गुना-गौलियर वाला रूट है जो शाजापूर वगेरा जो सिटीज है शाजापूर हुआ सारंगपूर है या कहा जाए गुना है शिवपूरी है यह सिटीज जो है प्लस जो रूट सेक्शन है वो भी काफी नेगलेक्टेड सेक्शन है तो वहाँ पर अभी जितनी भी आस्था स्पेशल जो अनौन्स की गई है उस रूट से एक भी नहीं की है तो एक वो रूट जो था वो मेरे जहन में था वो मेरे लिए प्राइमरी था उसके बाद का जो मेरे पास एक रूट था वो यह हो सकता था कि यह गाड़ी इंदौर से उज्जेन हो करके वाया संथिर्दा राम नगर बीना जासी ओरही होके जो मतलब अभी जो अभी करंट रूट आया हुआ है इसी में से एक छोटा सा पार्ट चेंज रह सिर्फ इसमें नागदा और रतलाम कवर नहीं होता और इंदौर से उज्जेन होकर के यही जो पूरा सेम रूट है लेकर के यह आयोध्या चली आती लेकिन आप मैं बता देता हूं कि आपको इसका एक्श्यल रूट क्या दिया गया है वह अभी हम डिसकस करें और यह जो है इंदौर से उज्जेन होकर तो जारी है लेकिन इंदौर से उज्जेन जो है जो दो सबसे छोटे रूट है एक इंदौर से देवास होके उज्जेन है जो की आपको पढ़ता है लगबक्स नावासी किलोमेटर 79 किलोमेटर जिसको बूलू मैं और एक इंदौर से वाया फते प्रणियाबाद बढणागर होकर पहले रतलाम जाएगी, मतलब 118 किलोमेटर पहले रतलाम जाएगी, फिर वहाँ से रतलाम से 96 किलोमेटर यह उज्जेण जाएगी, यानि कि इस ट्रेन से आपको इंदोर से उज्जेण की दूरी जो है, वो पढ़ने वाले यह 214 किलोमेटर मतलब अब आप सोचके देख सकते हैं 214 किलोमेटर इंदोर से उज्जेन की दूरी पड़े ही मतलब जितने दूरी पे इंसान इंदोर से भोपाल पहुच जाता है उतनी दूरी पे इंदोर से व्यक्ती जो है सी 50-55 किलोमेटर दूर ही जा पाएगा अगर टेक्निकली देखा जाए डिरेक्टली अगर इंदोर से उज्जेन की दूरी अगर बाएग रोड देखोगे आप 55-55 किलोमेटर है और शॉटेस जो ट्रेन रूट उससे 62 किलोमेटर है मतलब अगर इंदोर से आप ट्रेन ना पकड़के बस से उज्जेन पहुचोगे तो भी ट्रेन पकड़ सकते हो कि उज्जेन का टाइम शाम को 5-25 का है आप अगर इंदोर से तीन बज़े बस में बेटके उज्जन पहुँच जाओगा तो भी ये ट्रेन आप उज्जन में पकड़ सकते हो मतलब इंदोर के लिए ये ट्रेन लगबग 200-200 km घुमाई गई है जिसमें जो है यात्रियों को मतलब खास कर जण दोर के यात्रिय हैं उनको आप ये समय की भी बरबादी होगी और फेर भी जादा देना पड़ेगा लगबग लगबग आप समय लिजिए के 200-200 km का आपका जो है किलोमेटर का ट्रेवल बढ़ेगा और फेर भी उतना ही आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा इन दोर से जो है एक बज़े का डिपार्चर दिया है और दो पचास पे रतलाम पहुचरी याने कि लगबग एक गंटा पचास मिनिट ये इन दोर से रतलाम का लेगी वहाँ पे दस मिनिट का हॉल्ट लेकर के तीन अठावन पर ये नागदा पहुचेगी वहाँ दो मिनिट का हॉल्ट है इसका वहाँ से चार बज़े डिपार्ट करके पांच पच्चिस का उज्जेन का टाइम है और वहाँ भी इसका दस मिनिट का हॉल्ट है और उसके बाद इसका next haul रहेगा मक्सी यह सब commercial hauls है commercial hauls बता रहों मैं यह सब आपको next haul जो है मक्सी है जहाँ पे 7 बज़े का arrival है 7-5 का departure है उसके बाद संथिर्दाराम नगर जो की भोपाल में आता है उसका 9-20 का arrival 9-25 का departure है 5-5 मिनिट के haul दोनों ही जगा पर दिये गए है उसके बाद रात को 7-12 बज़े ही है बीना पहुचेगी महापे भी 10 मिनिट का haul टेसका उसके बाद विरांगना लक्ष्मी भाई जासी जंक्षन पर ट्रेन जो है रात को 19 घंटे में पूरा हो सकता था उस ट्रेवल को आपको पूरा करने के लिए लगबग लगबग पूरा दिन ही देना पड़ेगा तेस घंटे 10 मिनिट का इसका टीटी है जाने में 22 घंटे 15 मिनिट का है आने में मतलब अगर आप एक गंटा जोड लें फिर डिले जोड लेंगे तो वो एक दिन ही हो जाएगा पूरा आपको 24 घंटे मलब पूरा एक दिन आपको ट्रेन में रहना पड़ेगा जो की 18-19 घंटे होता अगर ये गाड़ी शौर्ट रूट से चलती तो तो ये जो है कारस्तानी की है वेस्टन रिल्वेज ने पूरी गाड़ी जो है वो घुमा दिये मतलब भोपाल जैसे इन ओर से सन्थिर्दारम नगर जो की वाया देवास मक्सी लगबग सवा 200 किलोमेटर पड़ता है और उज्जेन होंके मुश्किल से गंटा 25 मिनिट मतलब आपको सिव इन ओर से उज्जेन पहुचने में उतना टाइम लेगा जितने में गाड़ी भोपाल पहुच जाती चार गंटा 25 मिनिट में इन ओर से ये गाड़ी जो है उज्जेन का रास्ता कवर करेगी सिर्फ और रात को 9.20 पे ये गाड़ी जो है संतिर्दाराम नगर यानि की भोपाल पहुच रही है यानि की इन दौर से लगबग लगबग ये गाड़ी ले रही है 8 गंटा 20 मिनिट सिर्फ भोपाल पहुचने के और उसी प्रकार अगर आपको मैं रेटन का टीटी बताओं उसका तो जो ट्रेन जिस दिन आयोध्या पहुच रही है अगले दिन पहुचेगी 10 को चल के 11 को तो 12 को वहाँ से चलेगी 12 को वहाँ से ये मतलब जिस दिन ये पहुच रही आयोध्या उसके नेक्स डे वहाँ से निकलेगी रात को 9.50 पर और अगले दिन रात को 8.05 पर इंदौर पहुचेगी में में स्टेशन के टाइमिंग बता देता हूँ आपको खासकर जो इंदौर के आसपास के हैं आयोध्या से 9.50 पर चलकर अगले दिन दोपेर में 3.35 पर उपजयन आ रही है दोपेर में 4.50 पर नागदा आ रही है शाम को 5.35 पर रतलाम आ रही है और रात को 8.05 पर इंदौर का जो है इसका आराइवल रहेगा तो कुछ इस प्रकार से है वेस्टन रेलवेस की इंदौर आयोध्या दाम इंदौर आस्था स्पेशल की जो टाइम टेबल है और टाइमिंग्ज है मतलब मैं डिसापॉइंटेड हूँ मैं अगर आयोध्या जाओंगा तो मैं यह गाड़ी तो प्रिफर नहीं करूंगा वह अलग बात है कि किषी गाड़ी में अगर टिकेट नहीं मीले तो मजबुरी में ne जरूर 25तिस में जाएका वैसे देखा जै तो मजबुरी का इसा इसा उठाया गया है सब्आए क्यूंकि जैसा आप सभी को पता है के इस तो परानप्रतिष्ठा हुई है और जाहिल सी बात रेल्वेज को भी पता ही होगा कि अभी कुछ समय के लिए तो बहुत जादा रश रहने वाला है अभी लगभग लगभग देखा जाये तो कम से कम अभी जो शुरुवाती दिनों में काफी रश रहेगा लोग हर किसी की इक्षा है वहाँ पर दर्शन करने की श दिया है क्योंकि जितनी आप दूसरी गाडियां देखेंगे अगर मैं आपको ऊपर की कोई भी गाली बताऊंगा ना जो की वड़ोद्रा या पालनपूर या महसाना या वलसाड वापी से चल रही है वो सारी गाडियों को डवल्यो आर ने जो है वाया उदना नंदुरबा जलगाओं खंडवा इटार सी जबलपूल वाजर रूट से गुमा दिया है सारी गाडियों को एटु जेड कोई भी गाली नहीं है जो की रेल्वेज ने वाया रतलाम उज्जेन दी हो जितनी भी गालिया चल रही है वो वड़ोद्रा से है महसाना से क्यों नहीं चल रही है चली एक बार को यह समझ माता है कि वापी वलचाड से गाड़ी अगर नंदूर बार की तरफ चले गई या सूरत से चली गई वो समझ आता है लेकिन वड़ोद्रा से तो शॉर्टेस्ट रूड वाया उज्जेन मक्सी होता लेकिन फिर भी जो है डबल्यो आर ने वो सारी ग जनरेट होगा क्योंकि जाहिर सी बात है कि जब गाड़ी 500 किलोमेटर घूम जाएगी तो 500 किलोमेटर का जो फेर जनरेट होगा उससे इनका जो है कमाई भी होगी और स्पेशल ट्रेन तो स्पेशल फेर भी होगा तो कुछ ऐसा है यह टाइम टेबल मैं आपको पूरा टाइ आप लेख सकते हैं तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही आज हमने डिसकस किया पूरा जो टाइम टेवल था इंदोर अयुद्या ट्रेन का और जिस दिन इसका फर्स्ट रन होगा पूरी कोशिश रहेगी के फर्स्ट रन जो है कवर किया जाए स्टेशन जाकर के प वीडियो को अंदक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों तब तक के लिए आप सभी से अलविदा जै हिंद जै भारत